याद है अगर याद है तो पीछे से हाथ उठाओ याद है हजारों लोगों का ऑपरेशन उस ट्रेन पर हम लोग निशुल करते थे और मेरी सोच विचारदारा थी कि जो विशेशग्य को हम आ लेके आएं जो डॉक्टर दिल्ली में मेरे आखों का इलाज करता है उस डॉक्टर रिशी मोहन को मैं रोहर साल उस ट्रेन में लेके आता था और आप मेंसे कई बुज़ुर्गों को याद होगा सन 1980 में मेरे पूझ पिताजी की पीडी शर्मा जी गाड़ी की भीशम एक्षिनेंट हुई थी उनका पैर चकना चूर हो गया था डॉक्टर उने कहा था कि इलाज नहीं हो सकता ओल इंडिया मेडिकल इंसिट्यूट में डॉक्टर ने उनके पैर के अंदर कील डाला ताकि सारी हट्टियों को एक साथ कर पाएं डेड़ साल लगे उनको दुबारा चलने के लिए उस डॉक्टर दवे जिनोंने मेरे पूझ्य पिताजी का पैर का ऑपरेशन किया उस डॉक्टर दवे को हम लाइफ लाइन में लेके आते थे आपका ऑपरेशन करने के लिए मेरे बाई और बाई जो लोग बड़े शेहरों में लोगों का इलाज करें उन लोगों से ही आपका इलाज मैं कराओं ये मेरी दिल की मनशाथी मेरे भाई और भाई और एक मेरा साथी शेत्र का मेरा नागरिक उसका नाम था राजे इंद्र गवंशी कनेरा गाओं का हर बार में जब आता था कुना आके मुझसे मिलते थे बहुत उर्जा थी लेकिन बोल नहीं पाते थे उनकी बोलनी की नली खराब हो गई थी उस राजे इंद्र गवंशी जी को हम लाइफ लाइन एक्स्प्रेस पर ले गए डॉक्टर ने उनका गला काटा खराब बोलनी की नली को निकाला नई बोलने की नली को डाला और आठ नईने बाद मेरे ऐसे ही मंच पर राजे इंद्र गवंशी भाशन दे रहा था मेरे भाई और मेरे अगर एक व्यक्ति के जीवन को हम बदल सकते हैं अगर एक व्यक्ति के जीवन को हम सुखी बना सकते हैं तो पिर ये जीवन सफल हो गया हम अगर एक व्यक्ति के चेरे पर अगर आप खुशी का असार देख पाओ क्यों इसलिए क्योंकि वो मेरा केवदमत दाता नहीं वो मेरा परिवार का सदस्या है मेरे लिए मेरा परिवार मेरी मा राज माता साथ मेरी पत्री मेरी बेटी मेरा बेटा मेरा केवल परिवार नहीं मेरे लिए मेरा परिवार समुचे खोल्य चंबल अंचल की जंता है मेरे भाई और बेटा अभी ओला व्रिष्टी हुई जो खड़े हैं सो खड़े रहें जो बैड़ गए सो बेड़ गए अभी ओला व्रिष्टी हुई पाँच किलोमेटर चौड़ी पत्टी नभे किलोमेटर लंबी पत्टी गुना से घुसी अशोक नगर चंदेरी होते हुए पिछोर गई खोड तक गई शिप्पुरी में खोड से करेर नर्वर होते हुए करेरा गई 200 गाउं प्रभावित हुए 20 हजार किसान जिनकी लहल आती हुई फसल साथ दिन बाकी थे फसल काटने की पूरी दरह से चौपट उनका दिल टूटा हुआ था मैंने मुक्यमंत्री मौदे मौहन यादम जी को फोन किया मैंने उनसे निवेदन किया और मैं उनको धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ इमीजटली उनोंने अदेश दिया हर पटवारी और तैसिलदार खेत और खल्यान में जाए और नुकसान का मौदा करवाए अड़तालीस घंटे में अड़तालीस घंटे में नुकसान का मौदा हुआ अड़तालीस घंटे के अंदर मैं दौरे पे आया था 28 गाओं गुना हो बमोरी हो चंदेरी हो अशोपदगर हो पिछोर हो शिप्पुरी हो करेरा हो मैं स्वयम गया और केवल किसानों का धाड़स बढ़ाने का काम नहीं उनके हाग में मध्यप्रदेश सरकार की प्रशास किया स्वीक्रती पत्र मौदा राशी की दिलवाई मेरे भाई और बेहनों एक बार हमारे मुख्यबंत्री मोहन यादव जी के लिए तालिया बजाओ अरे ये थोड़ी गुना की तालिय है भया अभी विमान में हैं लैंडी कर रहे हैं ऐसी तालिय बजाओ कि उनको विमान में सुनाई दे पीछे से और एक एक किसान में के हाथ में तादा रण तौर पर नीता लोग जो होते हैं गाओं में जाते हैं जहते हैं भाईया फोटो ले मैं किसान के साथ ख़ड़ा हूं हाथ में दोजार रुपए का चेक थमा दिया कि एक एक किसान के हाथ में पांच हजार का चिप नहीं दस हजार का प्रशास के स्वीकृति पत्र नहीं पीस हजार का नहीं पचास हजार का नहीं कि साथ हजार से हस्सी अजार से नबब्ब अज़ार से एक लाग से एक लाग पीस हजार से तेड़ लाक टक का प्रशास की अश्वी करती पत्र उनके हाथ में दिया मेरे भाई और बैनों यह है कि डबल इंजिन से सरकार का कमार केंडर में मोदी जी और प्रदेश में मोहन यादव जी सही है कि ने अगर सही है जातारी बजाओ तरह से भी मैं के को देख सकता हूं जातारी बजाओ अब मैंने कहा यह है कमाल कि अब लेंजिन की सरकार की आज आज आपका सिवक्त आपके काम के सब्सक्राइब के सिवक्त उनिया राइब दो प्रोबावादी लिए अपर लिसक पारोबिए और गुला ने आपका सेवाथ आपके अता हुए जो हुआ हम नो ऐते हैं अपर लिए यह दो अपर लावादी जो आए झाल झाल पिताया मार्ता का हर्टिटाइप रुआ है बाइपास चाहिए और मुंबाई हाईवे से जिजाद हमें दिल्वाईए सोलह माईने के अंदर मैंने उस बाइपास का शुननियास भी कर दिया और उसका लोकार पढ़नियाब के लिए कर दिया मेरे भाई और भैनों मुंबाई के पास मरीन ड्राइव है तो मेरे पास हमारा गुना का बाइपास है मेरे भाई और भैनों मोती के माले की तरह दिखता है आपको मोती के माले की तरह दिखता है और जहां कुना का बाइपास का व है फैला ये मेरे कि एक एक सरक बनाया ह। बज़़ंग्ल का आर वह भी बनाया हां सवी ओध कि अभी सुणाओ कुझ यदा नहीं दिख आंतना व्यातान कर से एप हुग्या और बंद्या नों र हुबिभी और degli सर्माजी आप यकीन नहीं करेंगे कि देश में सहारोबी कही बनाएन नहीं क्यों इंजिन्चक का क्रिश्वा है यह पहले आहां पहर आता है दπά है पंटद आना । पिर आता है नी से पुर जाता है दाई है तक दाए दा यह जा अ संभवकारता है कि बजरंग्यार किया रहे हो गुना स्टेशन में कववे बोलते थे कववे एक या दो ट्रेन आता था साहिए कि निए कि आज गुना स्टेशन में आपको देश के हर्पोने से मैंने जुडा दिया हिंदौर के लिए ट्रेन बोपाल के लिए ट्रेन शिंदवाडा के लिए ट्रेन जैपूर के लिए ट्रेन चन्नाई के लिए ट्रेन पूने के लिए ट्रेन मैंने तो आपके लिए उल्टी गाड़ मुंबई के निये ताकि आप मुंबई जा पाऊ ट्रेनों की शिंकला पहले यहां ट्रेन आती नहीं थी यहां पहले पहले साथ चला लोयों सालिक आपको जक्तर तक ले जाना पहले तो यहां ट्रेन में आती ती, मालुम है क्यूँ क्योंकि लोग कहते थे कि लाइन ही नहीं है और कि गोटा बीना लाइन और वांद या इलुना लाइन उसका विजुत्य करण करवाया ओगोटा बीना लाइन का दोरी करण करकाया तो जोड ट्रेन हे क worthwhile में चुन, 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 जुन. बोलविलेका, चुन, चुन, चुन. चल्ती जी, 12 करण और 30.,000 करोण उपय का, उसके बार ट्रेने चली लगी, तुनामे, चुन, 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 बंशु, साइयं कि रई? चाहे ट्रेन हो, जाए तरक हो जाए आत्यारों भी हो गुना में नवो जाले बजरंगर में आज हमारे मुख्यमंत्री ने जुनाओं के पहले ही मुख्यमंत्री बनने के बाद ताट्या टोपे का विश्चों जाले गुना के लिए श्विक्रत कर दिया है तो गुनाओं के लिए वो भी श्विक्रत है जब सेशन एक एक गाउं में लगाने की कोशिश रही है हमारे गुना के लिए एक एक विकास अप्रगती ये कोलियर देवास का जो हाइवे है न एक ट्रक अगर अटक जाती थी तो चार घंटे वेट करना पड़ता था ये दो लेंग के हाइवे को चैलेंग तोल भी हटा दिये अब ये जो चैलेंग का हाइवे बन गया है गौलियर से शिप्पुरी शिप्पुरी से गुना गुना से रुठियाई रुठियाई से राओगड राओगड से देवास तक पाँच हजार करोड उपैका मेरे भाई और मैंट विकास और प्रगती मेरी जिम्मेदारी होगी तो जहां गुना में विकास का सफर पे हम लोग चले हैं वही केंद्र सरकार में हमारे प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी भारत का जंडा गड़ के रखे हैं मेरे बनों अर भारत का जंडा तेश में नहीं गाड़ा आज भारत का जंड़ा विश्व में नहीं गाड़ा अ प्रदान मंत्री जी ने दो आज भारत का जंड़ा चांद पे गढड दिया चांद पे जभाब और हम बच्चे थे हम लोग चंदा मामा पढ़ देते वो चंदा मामा का सपना साकार अगर किसी ने किया तो प्रधान मंतरी नरेंद रोतीजी ने करो तिया मेरे भाई यो यो बैं आज देश के अंदर प्रदान नलजल योजना गुना की जो प्यास होती थी उसको पुजाने के लिए सिंसे सौ करोड अभी बैठे राजेंसर रूजा जी नगरपालिका देखते इनके साथ मिलकर सौ करोड उपय की पानी की योजना प्यास पुजाने के लिए गुना के लिए मैं लेके आया सौ करोड गुना के लिए तेर सो करोड मड़ी खेडा शिप्पुरी के लिए और असी करोड चंदेरी के लिए राजगाट से लेके आया आज प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी ने अश्वी करोड गरीबों को ड्रतली वज़ाओ एक बार मुख्यमंद्री मौन यादर जी किलिए अरे पीछे से ताली वज़ाओ मौन यादर जी यह जरा जन्ता का भी वाकमरarda स्विकार करिये पहले जरा जन्ता का स्वागत स्विकार करे दालियों की कर गाठ ताली बयाते लो तो जहाँ प्रधान मंत्री जी में 80 करोड लोग को इस देश के अंदर मुट राशन दिलवाया है कितने लोग हैं आज इनको मुट राशन मिलता है 80 करोड 80 करोड का अनुमान लगाओ 80 करोड का अनुमान है जो अमरीका की आबादी है उस अमरीका की आबादी का भाई कुना आबादी को प्रधान मंत्री ने राशन मुट दिलवा के दिलवाया है मेरे बाई और बेहनों तो ब्रदान मंत्री जी की सोच है शांत हो जाओ आई दादा ओ दादा या दादा इधर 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 प्यार भगवान ने एक जिंदगी दी है जगणने का क्या बतना पल पल की जिंदगी है कब हम आएंगे कब जाएंगे हमारे हाथ में नहीं तो हसके सभी की जिंदगी बनाओ जिंदगी का तफर है सुहाना तो मैं कह रहा था प्रदान मंत्री जी में निर्ने लिया कि ज्ञान के मॉडल के साथ अरे भाईया सब कर दूंगा पहले चिला चिला के नहीं साथ तारी को जाके बटन दबा देना उसके बाद दिनदारी मेरी जो आपने नहीं मांगा वो भी मैंने किया तो आप जो मांगोगे वो तो मैं करूंगा ही अब उसक्रा लो अब उसक्रा लो तो मैं कह रहा था उनका मॉडल ग्यान मॉडल है देट को आगे ले जाने के लिए जान मॉडल मतलब क्या गासे गरी यासे युवा असे अनदाता और नासे नारी शक्ती मेरे बेहनों ये ग्यान मॉडल के आधार पर हम आगे चलेंगे जासी करोड लोगों को राशन दिया है वाद दस साल के अंदर चार करोड घर बने हैं प्रदान मंत्री आवास यूजना के तहर्ट जा घर बने हैं राशन दिया है वा एक एक व्यक्ति को आयो समान कार्ड की योजना मिली है मेरे भाई और बेनों कितने लोग है जिनको आई शमान कार्ड मिला है आज उठाओ ये योजना पाँच लाख की स्वास की सुविदा आप सब लोगों के लिए कौन दे रहा है रहा है कोन दे रहा है ये मोदी की गारंटी है मेरे भाई और बेनों और मोदी की गारंटी मतलब उस गारंटी को पूरा करने की गारंटी है और इसलिए यू ही नहीं चुदते सब मौदी जी को वो सपने नहीं वो हकीकत हुनते हैं मेरे भाई और बेनो यह यह उश्मान कार्ड है वा मैलाओं के लिए उजवला गैस कनेक्शन का कार्ड कितने मैलाओं को उजवला का चूला और गैस का सिलिंडर मिला हाथ उठाओ एक एक को मिला है और आज मैला हाथ उठाए रखो सिलिंडर अपने आप है कि नहीं पाथ साल में आपको सिलिंडर उठाने की जरूरत नहीं होगी पाइट के द्वारा गैस आपके घर में आएगा ये प्रदान मंत्री जी ने का है मेरी लाटली बहना कितनी है या मेरी लाटली बहना कितनी है या 1250 मिल रहा है 1250 1250 मिल रहा है हरमा आ रहा है खाते में मुख्यमंत्री मोहन यादर जी बेज रहे है आज के तारीक आरे हटो भाया फोटोगर वर्क चलो हटो हटो यहां से चलो जाओ आप लोगा मोहन यादर जी ने आज के तारीक में या मोहन यादर जी आपने करके तारीक में महिनाओं के खाते में डाल दिया है हर महिने आता है आता है अब मुझे बताओ बीच में कोई कोई करता है कि नहीं मालूम है क्यों क्यों कि मोधी जी और मोहन यादर जी ने सभी जेव कत्रों का जेव काटके जेल के प्लाकों के पीछ डाते हैं और भारती जन्ता पार्टी का संकल्ब है मोहन यादर जी का संकल्ब है आज बारह सो पचास मिल रहा है पात साल के अंगर पीन हजार रुपईया मिलेगा हर माँ खाते में जा एक तरफ राशन का मुफ्त राशन है अवास योजना है उजवलाई योजना है आयूशमान काड है किसान सम्मान निदी के कितने लोग हैं है किसान सम्मान निदी मिल रहा है कितना मिल रहा है कितना मिल रहा है बाराजार मिल रहा है बाराजार मिल रहा है शेजार बोदी जी से और शेजार अरे जोर से बोलो तो तालिया बजाओ जरा मोवनियाद जी के लिए अब एक प्रश्चना है अगर दोजार बीस में हमने सरकार न बदली होती तो शेजार मिलता तो ठीक किया न सरकार बदल के ठीक किया अगर ठीक किया तो तालियों के गर्लाण बजाओ और साथ तारीक को भूल का बटन नबाओगे जिस प्रधान मंत्री ने 500 साल पुराना स अपना पूरा किया भगवान राम को ऐयो द्यां में तुबारा अस्तापित कर दिया जिस भगवान राम 500 साल से टेंट में विराजे थे राम लल्ला का परान प्रतिष्टा करके उनको बिठा दिया बोलो मेरे साथ सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की और जो कॉंग्रेस पार्टी राम लल्ला को कहती है कि कालपनिक है जो कॉंग्रेस पार्टी ब्रश्टाचार करती है जो कॉंग्रेस पार्टी मेरे महिलाओं के लिए अब शब्त इस्तमाल करती है जो कॉंग्रेस पार्टी बाबा साब अम्मेटकर का सम्मान नहीं कर पाई उनको चुनाओं में हराया मेरी महिला देत्री इमर्ती देवी के बार के और आज मेरे भाई और बेनों साथ तारीक को मैंने विदन कर रहा हूं एक भी वोट ना छुटे करमी है सब लोग सुबहे साथ बज़े मद्दान के लिए जाओगे आद उठाओ कमल का भूर बनाओ पीछे तक हाथ उठाओ कमल का भूर बनाओ सब लोग जाएंगे मद्दान के लिए एक एक वोट देनेगा मोदी जी क्यों साथ ओगे मुझे अशिर्वात दोगे पूर्ण रूम से एक भी वोट नहीं छुटेगा तो बोलो मेरे साथ बोदी जी का साथ आपका विश्वास हमारा प्रयास और हम करेंगे गुना का कई गुना हाथ उठाकर मुट्टी बाज़कर मेरे साथ को भारत मता की भारत मता की बारत मता की बहुत बहुत धन्यवाद जैहन जैवारत अब हमारे दीज में हमारे अपने मेरे साथ बोलो तेकरी सरकार की बीज बुजा मया की बीज बुजा मया की बीज बुजा मया की है अब हम सब के बीट में हमारे अपने मद्ध प्रदेश के मुख्य मंतरी डाक्टर महुने अदप जी प्रदेश के अद्दक्ट पिष्ण दश्रमा जी और हमारे लोगत कवा के सांदा त्यादी स्रीमा पिसंदिया जी का स्वागत हमारे चारों मंदल अद्दक्ट हमारे तीनों निताव का अब करें हमारे तीनों निताव का अब करें है हमारे प्रदेश के अध्यक्त हमाने कि अध्यक्त के बीच में है आपको और हम सब को जो कि हमारे अपने सहे सरल मिलंसार है आप सकते बात करेंगे सम्मानने कि अध्यक्त कर्मा बोलिये भारत माता की भारत माता की भारती जन्ता पर्टी जिन्दा पाथ नरेंद बोदी जिन्दा पाथ आज इस गुना की एत्यासिक सभावें हम सब के बीच हमारे मध्यबुदेश के लोगप्री मुख्यमंत्री डाक्टर मोहन आदव जी पस्तित है जोगदार तालियों के साथ हम अपने मुख्यमंत्र जी का विरंदन करें और आज हमारे गुना संचती लोगप्री मुख्यमंत्र महराच जोट्रादी जिन्दिया जी आज हमारे बीच उपस्तित हैं और आज इस सभा में उन्होंने आपसे अपील की है और मेरे भाई और भेहनों मांदी मुख्यमंत्री जी और मैं भी दोनों अपील करने के लिए आए हैं कि मांदी जोट्रादी जिन्दिया जी को एक यास के पहुमत से विडिया सी दिलाएं बोल जोना तालियों से अबिनित्मन करिए हमारे मंत्री आदनी तुल्शी स्राबती जिलेक्य अथिआक्स्माई अरवें सिंगी आदनी बेक पेकाश्थ हरमघी घोपाला चारोगी हमारे मिधायक पन्यला शाक्यवी हमारी मिधायक महन प्रेंका मी्डादी प्राजयन थलुजाई रादेशामझी पूरा मंच सम्मानी मंच और आज इतनी बड़ी सिंख्या में इस जंचमा में उपन सेथ गुना नगर के नागरी भाई और बहनों आदनी सिंधिया जी ने आपके सामें सारी बातों को रखाएं विकास की का था किस प्रकास है विकास इसे गुनाज छेत्र में संजदी छेत्र जंदर भार्ती जंता पाटी की सरकार ने किया है तो मेरे भाई और बहनों मैं तो आप से केबल दो तीन बाते करने के लिए आया हूँ हर करीब के जीवन में मानी पुर्धान मंत्री मौधी जी ने बदलाव लाया है कि नहीं लाया है हर करीब के जीवन में आँखों में खुशी आईये कि नहीं आईये प्रदानमंत्री नरंद मोधी जी ने इस भारत के अंदर जो भारत आतंकबाद से जगे जगे पर इसकोर्ट होते थे पाकिस्तान प्रेरित आतंकबाद जम्मू कस्मीर को आतंकबाद के साए में लगातार होता था मेरे भाई और बहनों इमांदारी से बताना 2014 के बाद मोधी जी ने सफ़त लेने के बाद देश के अंदर कोई भी स्पोर्ट हुआ है क्या अरे भी ताकर से बताओ कोई भी स्पोर्ट हुआ है क्या अब तो हालात ये है पाकिस्तान की सीमा पर अगर कोई हमारे सेनिक पर हाथ दालने का प्रयास करता है जैना को इतना सक्षन प्रदान मंद्री ने बनाया है क्या उन्हें पता दिया है अगर आपने आग भी उटाई तो पाकिस्तान में घुष करके हमारी सेना जबाब देने का काम करती है अब तो हालात ये है कि कोई फटा का भी भूड जाता है है अच्छाइय को अध़ दाला प्रदान मंत्री सटकाल क्लीरेंस अगर वर दोसे लगता है कच जल्दी से चल्दी अगर हमने का रिव नहीं क्ली गार मुदी में हो रिजम प einzघ्र की कल क्या करएगा दिए अधाव प्रदान मंत्री मूजी कि नित्रतु में हमारी सेला को सक्ष्यम बनादे का काम किया है आज देस के अंदर प्रिस्टाचार मुक्त भारत यहां पर अभी आधरी शिंद्या जी ने कहा बेरों को 1250 रुटे हैं हमारे किसानों को किसान संभादी दी मिलती है एक अधरुप्या भी इसमें से कोई चलाल भी चौтор यहां जाता था क्या लिए उसलिए ब्रसटाचार मुक्त भारत के के दिए आताउमास एक दितने के लिए अ घ्रीब के जीवन से घुजी लाने के लिए हार पहरुकरत के अंदर जो सुन्मारे छुशांत हैं अब में आपको बतारा चाहताूं आजादी के बाद केवल चोंफर एरपोर्ट में थे लेकर आजादी जोत्राजिर शिंदिया जी जब से नागर क्विमानर मंत्री बने हैं तो इस देश के अंदर देड़ सौ से ऊपर एयरपोर्ट बने है और गुना का एयरपोर्ट भी बना है जोर्णास्तालियों से अभिनांदर करिए ये भारती जलता पाठी की सरकार है तो विकास की कती को ब गेइंड मेरेत बात करता ओधे लांतर देशcc के अंदर पुढ़ान मंत्री ने विए चार जातीयां है पहली जाती मेरी महेना वेना मार यद्यान बाहि Benson Allah तुर्षिया जाथी Each यह डियाय और देख कंत बंभरत पहारत पढाना है इन आतियो को सकत पनाने के लिए ये दोजार चुनाव है लेकिन मेरे मन के अंदर बड़ी पीड़ा है और मेरे भाई और पहनों अब समय आ गया है मेरी पहनों के बारे में कॉंग्रेस के लिए तुन्हें जाय तिक विजया सींग हो जो बंटा घार तिक विजया सींग दोजार तीन से पहले मत्यपुर्देश को जो दुरावस्ता के दौर में लेकर के आये थे या इस जेत्र के अंदर कमल नात हो जो ने करफ सन्नात की भूमिका में इस कोंग्रेस के जप्स जीनतू पटवारी मेरी तेलिस समाथ की महन की मर्ती देवी के लिए जो कहा मुझे बताओ मेरे बैलों भाईयों उन सब्सक्राइब उप्योग मेहलों के सामने नहीं कर सकता मैं आज आपसे अपील करने के लिए आया हूँ ऐसे कोंग्रेस के देताओं क हमें जबादेरे की जरुवत है कि नहीं है ताके से बताओ है कि नहीं है तो समय आ गया है साथ तारी को जिस जीतू पटवारी में जिस रदस की बात की है मैं आज आपसे अपील करना चाहता हूँ साथ तारी को कमल का पटन दवाकर जोत्रादी सिंदिया जी को एत्यासिक पहुमत से बिजैसरी दिलाकर प्रधानमंत्री मोधी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए इनको इतना रस चखा दी जिए कि जीतू पटवारी तो क्या राहुल गांधी भी कभी किसी मेरी बहन के लिए गलस जब्दों का उप्यूब ना कर सकते हैं पोलिया सब्कायार है मोधी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएंगे जो त्रादिर सिंदिया जी को हर पूत पर कमल खिलाएंगे केवल जुनावनी चित्र मेरे बैड़ार भाईयों महोन अदब जी और आपके प्रधेशन चक्स दोनों आए हैं और केवल इस बात के लिए हैं कि सिंदिया जी दिल्ली में जब पहुंचेंगे तो यहां का कमल का फूल की ताकत इतनी हो कि मोधी जी ठोके कगोना सिवपनी स जन्जदी चित्र में इतिहास बनाया है वोलिया सब सैयार है वोलिया भारात महता की भारात महता की जजयाज स्री रोग केक्रिवान हरुमान जी की और गुना के जन्ता भाई और भेहनों की बहुत्वा संद्वा आफ के और हमारे दोवरों के मध्य की तब जूरिय दोहीं हाँ हम सब के बीश में मध्यप्रदेश चाशन के सामधार मुख्रमक्री दाक्टर distribution बन पर जोड़ार करता है हमें वहन्वान भान जयादाक्टरल महन अधब बीश बोले महाकाल महाराज की, तेक्री वाले हनमान जी महाराज की, गोपाल कृष्ट भगवान की, मंचपर विराजमान, भारत सरकार के यशुष्वी मंत्री, सिरिमान सिंध्या जी, मंचपर ही विराजमान हमारे प्रदेश के अट्यक्ष, सिरिमान वीडी सर्मा जी, मेरे साथी मंत्री मंडल के, माचने तुलसी सिलावर जी, धार्डमेन सिकरवार जी दिलाज्यक्ष, और सम्मानी मंच जोरदार अविनननत कर दे पूरे मंच का, आप तो इतने भाकि साली गाओं, गुनावाले, इधर मुँ पहिताओं तो चंबल का अद्वार, और इधर मुँ पहिताओं तो मालवा का अद्वार, आपकी चारों उंगली, और सिर्व, बोला भारात मातागी, क्या भाकि लिखा है, गुना के लोगों ने जोरदार अपन ये लिये काली बजाओं परत्मान के समय के अंदर, गाल के फ्रवा में कुछी जिलव पर परमात्मा ने इतनी क्रपा की, और इतनी क्रपा की, एन के लिदि गिर कही रिफा उपल में, जीर कामे, भीना किताब झूपत करमेंगर ने भी गुना कम ने पढ़ता, ये गयरanti द सकता हो गुना से कोई गुना कर ले तो जब तक घर छोड़के लिए आए चेन नी पड़ेगी गुना वालों को यह में पक्का के सकता हुए एक बार गलती कर दी सुन्सट में राजमाता सिद्या जी के साथ कांग्रेस के लोगों ने क्या पटिया उलाल किया राजमाता जी ने पूं की खिलाई ठिकाने लगाया और अभी आपके अपने भावी सांसक और सरकार के मंत्री क्या जूम जूम के अपनी बात के रहे थे इनके आरेक शरीर के एक कंद से वह भाव निकल के आ रहा था जिस घमंड के पहार पे बेचकर कमलनाथ ने अहंकार की बात की दी उसको फुल्ट दाले का काम भी किसी ने किया आपके जिन्दप्रतिनी सिंध्या जी ने किया जिन्दा है इस तरह के जिन्दगी के प्रमान चाहिए और किसी दुश्यंत कुमार में बहुत अच्छा सेर कहा महराग मुझे तो बुशेर कम बोले माता है लेकिन कभी-कभी इसका सुंतिया है कि तुमको पता नहीं कि तुमकी जमी में खड़े हो जया कमाल यह है कि तुमको यकी नहीं है जिस जमी पे खड़े थे उनको यह मालूम नहीं था कि कंदे पे बेटके तो सिंध्या जी के सरकार बनाई थी और उनसे का कि उतर जाओ सिंध्या जी तो बाद में उ किया अपने करम से यह क्या ठिकाने लगे कोई एक व्यक्ति का अपमान करे और एक जान हो करके अपने साथियों सही जिसने अपनी माटी का सम्मान बढ़ाया असली अर्थों में चुमाओं इसी बात का है यसस्वी सिंद्या जी वर्सेस कांगरेस जोरदार काली वजाओं हम कोनों ग्रह की अलग-अलग भूमी का है एक राहू एक केतू आप ध्यान देना ये दोनों ग्रह से इस सारे भूंकम तो परेसा नहीं आना जाना होता है एक छिंदवाड़ा वाले और यह आपके भगल वाले हैं बोलो भारास्त माता की समझदार को इसारा काफी है ये दोनो अगरत इसको लग जाए ये अब हम भगवान की दया से सिंद्या जी इदर आ गया है ये कांग्रेस पाल्टी को लग पूरा ही दुपा के छोड़ेगे कुछ छोड़ने वाले नहीं कुछ बाकी रिने वाला नहीं है राहू देवता की को यह विश्यस्ता है उनको इतनी भू 2बुक लगती है मन शिद्या जी मान आफिविली जी अपने खीश नहीं को लगती है था बहुता की ओला फाल ऊसके साय detox कार्थि इसका वाहार दिक माहर आपने ठिकाने लगाया मेरे को तो आनंद आ गया और आज के समय में चुनाओ की बेला में जब मैं चुनाओ की बात करने आया हूँ तो यसस्वी प्रधान मंद्री के लिए जोरदार ताली बजाओ शिर्मान नरेन वोदी जी के लिए हमको चुनाओ के लिए चैन करना होता है और चुनाओ के लिए चैन करना तो हमारे प्रत्यासी हमारे नेत्रों को करता और कांग्रेस के नेत्रों को करता दोनों को आपने सामने रखना पड़ेगा और दोनों को उस धंसे देखो जिसकी मैं बात कर रहा हूं अपने भीच में से जिस प्रकार से हमने चुनाव देखा है कि चुनाव के अंदर अगले चुनाव के लिए एक तरफ 56 इंच के सीने वाले यससी प्रधान मद्री नरेंड वोदी है जिनके कारण से पूरा देश और देश तो क्या कहो पूरा लोकत हमतर विश्व के अंदर विश्व का सबसे वड़ा देश भारत आज दुनिया उशकी तरफ देख रही है और कि एसे वीर हमको को लगतां भारत मा का चित्र अंदर भारत माता का द्रस याद करो ये माता है बहने बैठी है हम मात्र सर्ष्टी को प्रणाम करने वाले व्यक्ति है हाथ में भगवा धज लिये माता तीन तरफ से समुत्र उनके चरण पकार रहा है और मुकडमणी कस्मीर उपर है और पीछे सिमु की सवारी है सेर की सवारी हमको लगता है भगवान ने नरेज मोधी के रूप में माता की सवारी करने के लिए भैजा है हमको इसबात का अनंद है काल के प्रवा में एसास होगा इस बात का पहला वोट देश की सुरक्षा के लिए पूरे देश से आतंगमाग का खात्मा दूसरा वोट सब की जान बचाने के लिए 17 लाख साल पहले हनमान जी ने लखनलाज की जान बचाई थी राम रावण युत्व के समय वो मुर्चा से घायल थे और घायल व्यक्ति को बचाने के लिए हनमान जी से बढ़कर के योग की कौन व्यक्ति था जो संजीव नि ला सकता था हनमान जी को याद किया और हनमान जी देवता ये से हैं कि हनमान जी ने कहा कोई बात नी मैं समझी नहीं आता हूं समझनी पड़ी तो पूरा पूरा पहाड लेके आगा है कि ये लोर पहाड आख फाट लो जबी कूल सी वह हमको मालूम है उस समय लखनलाल बचे थे और आज पक्के हनुमान धक्त जिनको टेकरी वाले हनुमान जी का भी आशिरवाले जोरदा ताली जाओ अपने देवता के लिए नरेंज मोदी जी के नेत्रत में जोदिदा जिंद्या जी के नेत्रत में आप सब समझ लो कोवीट के समय सब की जान के लाले पड़े थे घरवाले घरवाले शे डर रहे थे जनाने के लिए समसार में लकड़ी कम पड़ रही थी डाक्टर देस में हाःकार मच रहा था ऐसे खराब समय में दुनिया में कोई किसी को सूज नहींregular ती लेकिन सबसे पहले किसे लगाया सरीमा नरेन मदीन सबसे पहले लाध दाउन लगाया और लाध दाउन लगाई के पूरे देश की जान बचाई ये कांग्रेस के लोग उस समय के रहते ये मोदी क्या कर रहा है ये ताली बज़वा रहा है ये थाली बज़वा रहा है भाईया वो ताली थाली नहीं बज़ा रहे थे पूरे देश को बचा रहे थे जो भूके थे उनके घर गेहूं चावल अन् जिन्दा की और आज या जित्ता हम जिन्दा हैं आपको किसको तीका लगा हाथ खड़े करके बताओ जिनको तीका लगा होगा तो सके अर्थों में हनमान जी की करें आज हनमान भक्ते जान बचेंगा 이제 पहला वोट जान के लिए और दूसरा सां सांस्कतिक राश्टवाद, भगवान, हनमान जी किसके भगत थे भाया, बताओ के ज़रा, किसके थे, और राम जी कहां पेडा हुए थे, आप पता ना कहां पेडा हुए, आप पता ना कहां पेडा हुए, अरे जूर तो नहीं बोल रहो, आपको मालूम, आपक यह कंसी मालूम को ऐत्तूके उत्य अच्छा, इनको प्रमान देदो, आप सब प्रमान देना इनको, अब Спरैमान देना, अब मैन बताँवा भग्वान राम का धाम भी जग्मगाया, भग्वान राम का सारा मुकदमए का जन्रेडवी निप्ता, यह अपना दूसरा वोट उस वोड़ देने के लिए हम गोपाल करश्ट को याद करें जम्ना जी के किनारे बोलो गोपाल कर्श्ट भगवाने की वव अपना क्रश्ट का नईया आपको बुला रहा है याद करा है कि भौत हो गया भीया राम जी का धाम का अनंद आ गया बाबा पर आप कभी याद करना कांग्रेस वाले के हमारे भी राम हमारे भी राम आप केवल इतना पूछ लेना एक बार आयो के जाके फोटू घिचाया गया भगवान राम के साथ यह आज तक कभी गए क्या नहीं गए आप इन जगे चलो उस पर भूलो आप क्रश्ट कनईया का ताल कुछ लगता है इतना बड़ा हिंदूर समार इतना बड़ा सांस्कतिक राश्टवात के लोग यह सब का अप्मान करना जानते यह घमंडी लोग आप देखना 2014 का चुनाओ प्रदान मंद्री बनने के लिए नरेंद मोदी जी गुजराच छोड़ करके दंके की चोट समाजवाज़ी और कांग्रेस का गडबंदने उक्तर पुदेश में यह उनके किले में घुच करके बनारस से चुनाओ जीत के बताते हैं यह हमारा नर्बाहत्तू न परेंद मोदी है और यह घमंडिया लोग जिनको जमीन मालूम नहीं कहां खड़ें पिछली बार अमेटी से भागे थे केरल में जाके अठके वो तो आगे समुद्र आ गया में तो राहूल कहा जाता मालूम नहीं पड़ेगा और उसके बार अब वापस केरल से तो केरल से भ मैं अमेटी से लड़ा दूआ तुमको मैं राइबरिली से लड़ा दूआ महां से आते आते हवा निकल गई यह अपनी पहन के भी नहीं हुए जिजा जी में पोस्टर लगाए थे पुरे उत्तर प्देश में के मैं लड़ने पो तयार हूँ यह जिजा के भी नहीं हुए ब लेकिन याद रखो भगवान सब देखना है अईज्या प्रुद्देश में हेके निये उत्तर प्देश में हैं और अज्या अपने देश में भी हिएके निये और मत्रा भी अपने देश में ही के हैं तो क्या मत्यवर्देश क्या उत्तरपदेश में कली आया हूं सब ने कसंद खाई जो राम का नहीं जो राम का नहीं और इस जगे बोलने का तो हनंदी अलग है हमको मालूम 5000 साल पुराना समय याद कर लो कंस भी मामा थे क्रश्ट के कोई अलग-अलग तेगया लेकिन धर्म के मार्ग पार टाइक कंस का मामला हो या आमने सामने कोरो पांडों की सेना सजी हो धर्म के मार्ग के लिए भगवान करशने सदेव धर्म की जेजे कार करी के नहीं करी तो यह युद्ध है धर्म का आज बदलते समय में आले लगलग तरह से चरीत रियाद रखो हम चरीत रियाद रखे मैंने चिंता मत करो आपके लाड़ली बेना लेकिन हम याद करे हमको गाली देने वाले कांग्रेस वाले और उनके जित्ते खमंडिया घडबंदन वाले ये सब के सब गाली दे रहे मोधी जी के लिए भाजपा के लिए जो गाली देने दो जितनी गाली देना देने दो सब सुनते जाना बुआ भती जे थे भगवान कर प्रश्ट और शुसुपाल रिस्ते में ठेके नहीं थे बॉग बती है। देश्ट बहगवान के जलीये किसी ने उनको कह लिए कि इसकी शुसुपाल की नत्यू द्रश्ट के हमें होगी। बॉआ को लगा के मेरा बेटा फैज मरेगा। तुम गुआ गई प्रश्ट भगवान के पाद, के प्रश्ट मेरा लाड़ प्यार का बेटा है, इसकी तु रख्षा कर लेना, गुआ को आस्वासंदिया भगवान प्रश्ट ने, के मैं पूरा ध्यान रभूमा गुआ, आप मेरे को मालूम मेरा भाई है, लेकिन ये गलती कर करेगा, दो करेगा, तीन करेगा, एक नी, दो नी, तीन नी, चार नी, सो तक कीन लुआ, लेकिन सो के बाद भी ये समात तो जाएगा, ये भुआ का लड़का और मैं इसका वाई, ये इसके मेरे, और जैसे ही मिन्यान उपुरे हुए, भगवान ने उगली उपर उठाई, और उपर उठाते ही, भगवान के हाथ में सुदर्शन चकर आया, आया के नहीं आया, हम सब याद करना, और जैसे ही सुदर्शन चकर आया, भगवान ने सोब बुरा होते ही सुदर्शन चकर को आड़र दिया, आप भी अपनी उगली बचा के चलना, आप भी गीन लो जितन इत्ते हो रही है आप भी मत भूरईना साथ तारी सख जो जो बोले ना साथ तारी के दिन कोई भाई नी कोई भति ढूनी आम्ister हमने की रणशेत्र में सेना में सामने आने सल्मेह कितल लड़ई होगीम्त सब्सक्राइब कि आप अपनी उगली बचा के चलना आधुनिक समय में शुदर्चन चक्र में वोटिंग मशीन का इस्थान ले लिया है अपनी उगली से बटन दबाओगे अपने आप हाथ का पंजा कटके गिरेगा गिरेगा के की निकिरेगा हिसाब चुकता हो जाएगा तो आप समेरे साथ खड़े हो करके अपने हाथ दोनों की मुठ्थी बांदो और सिंध्या जी को जीताने के लिए नरेन मोजी जी को दुनिया का नंबर एक देज बनाने के लिए प्रदान मंत्री पुना बनाना जरूरी है और सिंध्या जी को पुना मंत्री बनाना है बैने खड़े हो जाएग ने स्थान पार आप भी दोनों हाथ की मुठी बान ले एक एक वोट जब तक भाजपा के पक्स में निगरें गुना के विकास की चिंता मत करना मेडिकल कालेज, एकरिकल्चर कालेज, नगर नियम, रिंगरो और जो जो मांगोगे वो सब देंगे कोई कभी कसर बाकी नहीं रहेगी लेकिन अभी सबसे पहले नरेन मोदी के नेतरत में सिंध्या जी की जीत जरूरी है, पुल सब तयार है, सब तयार है, उपला मेरे साथ भारात माता की, गोपाल कुष्ट भगवान की, आज के आनंद की, बहुत बहुत निवाद भारात माता की मेरे लिए अजय क्या है, अले आप सिंटा मत करो मेरे कांग में भी यह गोड़ा सिय ओप्राकर, अब मैं काके अन्मान प्रणलें मान की का मिनड़ा समय हुआ है, अले रहे हमने का के अल्वान जाल दो कर दूब लागा का है, प्रत्यक इस्थान को यह समय सब्सक्त कर जाए कि तरहे बनाएंगे वा थेक्री सरकार को में कि तरहे हानाद केसा तांग लाए भारात मातार की थेक्री सरकार की के अबरा रखालो जली जली के अबरा ने काल दो आखिए